आजकल इंस्टाग्राम रील पे इस तरीके का wipe slide photo reel video बहुत ही तेजी से वायरल हो रही, शायद आपने भी देखा होगा। तो आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ इस तरीके का रील वीडियो हम वीएन एडिटर में कैसे क्रिएट कर सकते हैं, बिल्कुल सिंपल से स्टेप में। तो बिना टाइम वेस्ट किए ट्यूटोरियल को स्टार्ट कर लेते हैं। ओके, इस टाइप का रील वीडियो एडिट करना बहुत ही आसान है, आप कोई भी वीडियो एडिटर में इसे एडिट कर सकते हो। तो हम चूज़ करेंगे सबसे सिंपल वीडियो एडिटर जो कि वीएन है। बहुत ही आसान तरीके से हम वीएन वीडियो एडिटर में इस टाइप का रील वीडियो को क्रिएट कर सकते हैं। तो सिंपली से वीएन को ओपन करते हैं और एक हमें नया प्रोजेक्ट बनाना होगा। तो प्लस वाले बटन के ऊपर टैप करके न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक कर देते हैं। Then हमें यहाँ पे एक ब्लैक इमेज ऐड करना है। तो फोटोज वाले सेक्शन के ऊपर जाएंगे और डायरेक्ट आप यहाँ से ब्लैक इमेज चूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास है तो चूज़ कर लेना, नहीं है तो एक जुगाड़ मैं आपको दिखाता हूँ, आप कोई सा भी फोटो सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ एंड उसके बाद ये जो एरो वाला बटन देखने को मिल रहा है इसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो फोटो हमारी यहाँ पे ऐड हो जाएगी। अब आपको यहाँ पे लास्ट में आना है और ये अगर इनपुट टाइटल वाला आता है तो आप इसे हटा देना। Then आपको एक बड़ा सा प्लस का बटन देखने को मिल रहा होगा, इसके ऊपर आप क्लिक करो। Then material के ऊपर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ब्लैक इमेज मिल जाएगा। तो अब हम इससे ब्लैक इमेज को सेलेक्ट कर लेंगे और ब्लैक इमेज हमारा यहाँ ऐड हो गया, ठीक है। Then ये वाला जो फोटो है इसकी हमें ज़रूरत नहीं है तो इसे रिमूव कर देते हैं, मीन्स डिलीट। और उसके बाद ओरिजिनल के ऊपर आके नाइन इस टू सिक्सटीन को सेलेक्ट कर लेते ताकि हमारे रील वीडियो का रेशियो आ जाए। और उसके बाद ये जो ब्लैक बैकग्राउंड है ना या फिर इमेज है, इसका ड्यूरेशन हमें नाइन सेकेंड तक रखना होगा, ठीक है, क्योंकि रील वीडियो हमारी नाइन सेकेंड के बनने वाली है। तो इसे सिंपली सा नाइन सेकेंड तक मैं इंक्रीज कर देता हूँ। एंड उसके बाद हमें यहाँ पे म्यूजिक ऐड करना होगा। तो म्यूजिक ऐड करना बहुत ही ईजी होता है। ये म्यूजिक वाले बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, then music के ऊपर क्लिक करेंगे और माई म्यूजिक वाले सेक्शन के ऊपर आना होगा और यहाँ पे आपको म्यूजिक यूज़ करना है। तो म्यूजिक आपको कहाँ मिलेगा, आप डिस्क्रिप्शन में चले जाना, जो ट्रेंडिंग म्यूजिक है जो सबको यूज़ करें उसका लिंक मैं दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से उस म्यूजिक को गेन कर सकते हो, ठीक है। अब उसके बाद जब आप म्यूजिक गेन कर लोगे तो यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन के ऊपर आके जस्ट वाइप फोटो लिख देना, ठीक है, क्योंकि मैंने म्यूजिक का नाम ही रख दिया है वाइप फोटो, तो आप इसे लिखोगे तो यहाँ पे स्टार्टिंग में आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे यूज के ऊपर क्लिक करना है और म्यूजिक यहाँ सेलेक्ट हो जाएगी। Then just done करना है। जैसे ही आप डन कर दोगे आपकी म्यूजिक यहाँ पे ऐड हो चुकी होगी और उसके बाद हम यहाँ पे फ़ोटो को ऐड करके वीडियो को एडिट करेंगे, ठीक है। तो फोटो को ऐड करने के लिए ये पीआईपी वाला मीन्स थर्ड वाले बटन के ऊपर क्लिक करना होगा हमें, तो इसके ऊपर क्लिक कर लेते हैं एंड उसके बाद वीडियो एंड फोटो के ऊपर क्लिक करेंगे। Then photos वाले सेक्शन के ऊपर जाके हम अपनी फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेंगे। तो इस वाले फ़ोटो को मैं एडिट करके दिखने वाला हूँ, तो इस वाले फ़ोटो को हम सेलेक्ट कर लेते हैं और इसे पूरा स्क्रीन में आपको फिल कर लेना होगा, ठीक है। इस तरीके से पूरा स्क्रीन में फिल कर लेना और जैसा एडजस्ट करने का आपको मन करे उस तरीके से आप यहाँ पे एडजस्ट कर लेना, ओके।
अब उसके बाद इसका ड्यूरेशन आपको पूरा वीडियो के लास्ट तक रखना होगा, तो यहाँ से इंक्रीज करके पूरे वीडियो के लास्ट तक हमने कर दिया। देन हमें यहाँ पे स्क्रॉल करना है और एक मास्क का ऑप्शन हमारे सामने आएगा, तो इस मास्क के ऊपर हमें क्लिक करना है और यहाँ पे मिरर का एक ऑप्शन मिल रहा होगा, इस मिरर को आपको सेलेक्ट करना होगा। देन उसके बाद इसे थोड़ा छोटा करना है, मीन्स फेस का साइज जितना आपका रहे उतना आप इसे छोटा कर देना इसे इसके यूज से। ओके, एंड उसके बाद ये जो आपको एरो देखने को मिल रहा है इसे थोड़ा आपको इंक्रीज कर देना है कुछ इस तरीके से, ताकि फीदर इफेक्ट बन जाए। ओके, ये काम हो जाए। देन आप यहाँ पे सर्कल के ऊपर टैप करना एंड इसे इस तरीके से आपको रोटेट करना है, ठीक है। आप दो फिंगर्स का यूज़ करके इसे रोटेट कर सकते हो एंड उसके बाद इसे पकड़ के आपको ऊपर लेके आ जाना है पूरा कॉर्नर में कुछ इस तरीके से। ओके, इसे कॉर्नर में लेके आने के बाद ये जो की फ्रेम है इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा और आपको थोड़ा सा आगे आना है, मीन्स एक सेकेंड या एक से डेढ़ सेकेंड के बीच में आप कहीं पे भी आ सकते हो। देन इसे आप यहाँ पे नीचे कर देना अपने फेस के पास, ठीक है, अपने फेस के पास आपको रखना होगा। देन थोड़ा सा आगे आना है, मीन्स दो से अढ़ाई सेकेंड के बीच में यहाँ आएंगे और इसे थोड़ा सा और नीचे करेंगे, ठीक है, और थोड़ा सा आगे आएंगे और इसे थोड़ा सा नीचे करेंगे। बट जब हमारा सिक्स सेकेंड आ रहा होगा तो सिक्स सेकेंड में ये पूरा नीचे हो जाना चाहिए, ठीक है। तो इसे पूरा नीचे हम यहाँ पे सिक्स सेकेंड तक आते आते कर देंगे। ओके, तो इस तरीके से आपको सबसे पहले ऐसा एनिमेशन बनाना होगा ऊपर से लेके नीचे तक का। अब उसके बाद नीचे से लेके आपको ऊपर तक का एनिमेशन बनाना है। तो थोड़ा सा आगे आते हैं एंड इसे पकड़ के यहाँ तक ले आते हैं ऊपर तक और उसके बाद फिर से इसे पूरा क्रॉस कर देंगे, ठीक है। तो देख सकते हो बहुत ही इजी वे में हमने यहाँ पे ये वाला एनिमेशन क्रिएट कर लिया, जो कि बहुत ही आसान है क्रिएट करना। अब इसमें हमें एक दो चीज़ और करना होगा ताकि हमारी वीडियो बिल्कुल परफेक्ट बने। अब अगर आपको कहीं पे थोड़ा बहुत लग रहा है कि यार ये स्पीड थोड़ा स्लो है यहाँ, या फिर यहाँ स्पीड थोड़ा फास्ट है, तो आप उसे अरेंज कर सकते हो कर्व के यूज से। फॉर एग्जाम्पल अगर ये आपको लगे कि बहुत स्लो जा रहा है, लेकिन मैंने काफ़ी परफेक्ट इसे क्रिएट किया। हाँ, ये वाला पोजीशन के ऊपर आप देख सकते हो कि ये बहुत ही स्लोली यहाँ से डाउन हो रहा है, तो इस वाले पोजीशन को आप फास्ट कर सकते हो। कैसे करना है, आप अपने फोटो के ऊपर क्लिक करना, कर्व के ऊपर आप जाना एंड यहाँ पे आपको बहुत सारे कर्व मिलेंगे, ठीक है। आप इसे सेलेक्ट कर लेना तो फास्ट जाएगा, और अगर आपको स्लो की ज़रूरत होगी तो आप इसे सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो मुझे तो फास्ट की ज़रूरत है तो मैं इसे सेलेक्ट करके डन कर लेता हूँ। देन उसके बाद आप देख सकते हो हमारा बिल्कुल परफेक्टली ये वाला एनिमेशन बन गया। अब उसके बाद हमें लास्ट में यहाँ पे एक फ्लिकर इफेक्ट या फिर ये बोलो ब्लैक फ्लैश इफेक्ट ऐड करना होगा, वो भी छः सेकंड के बाद, ठीक है। तो छः सेकंड के पास हम आ जाते हैं एंड उसके बाद अपने फ़ोटो के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे एफएक्स का ऑप्शन मिलता है, इसके ऊपर क्लिक कर लेते हैं और ब्लैक को सेलेक्ट करके इसे पूरा लास्ट तक इंक्रीज कर देंगे और डन करेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख पाओगे हमारा जो वीडियो है वो कम्प्लीटली क्रिएट हो चुका है। मैं आपको आउटपुट दिखा देता हूँ।
Aí, se.
ओके, आउटपुट आपने देख लिया, बिल्कुल परफेक्टली हमारे वीडियो बन गया। अब उसके बाद बात आती है इसे सेव कैसे करें। तो सेव करना बहुत ही ईजी होगा, सिंपली से एक्सपोर्ट वाले बटन के ऊपर क्लिक करना और जो बेस्ट एक्सपोर्ट सेटिंग है वो तो आपका 4K होता है। अगर आपके डिवाइस में 4K सपोर्ट करता है तो 4K सेलेक्ट करना, अदरवाइज 1080 और इसे हाई, देन उसके बाद एक्सपोर्ट। ओके, तो इस तरीके से आप इसे क्रिएट कर सकते हो, बहुत ही ईजी है। आई होप आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा एंड हर एक स्टेप समझ आएगा। बहुत ही ईजी स्टेप में मैंने दिखाया यार, तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दो और अब मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, हो सके तो सब्सक्राइब भी कर देना।